आम पौर पर हम सभी ने कुट्टों को खुले में ही सहवास की क्रिया करते देखा है उनको लोक लज्जा का कोई डर नहीं रहता इस पर लोगों का मानना ये होता है कि वो तो जानवर हैं तो सहवास की क्रिया को खुले में ही करेंगे लेकिन कभी आपने कुट्तों के अलावा बिल्ली या किसी और जानवर को सहवास की क्रिया खुलने में करते देखा है नहीं न क्योंकि ये सारा मामला कुट्तों के लिए श्राप है जो महाभारत काल से ही द्रौपती के कारण चलता रहा है कहानी उस वक्त की है जब शादी के बाद द्रौपती अपने पांचों पतियों के साथ रहने लगी थी लेकिन वो एक समय में किसी एक पांडव के साथ ही समय व्यतीत करती थी द्रौपती जब अपने कक्ष में किसी पांडव के साथ होती तो वही पांडव दर्वाजे के सामने अपनी चरण पादुका रख देता था जिससे की दूसरे पांडवों को ये जानकारी हो कि द्रौपती किसी और पांडव के साथ अपने कक्ष में है लेकिन एक दिन दर्वाजे के पास रखी चरण पादुका को एक कुट्ता घूमते घूमते मुह में लेकर दूर जंगल में चला गया उस समय द्रौपती युधिस्टर के साथ कक्ष में थी इस दोरान भीम जब द्रौपती के कक्ष की तरफ गए तो उन्होंने देखा कि दर्वाजे पर कोई भी चरण पादुका नहीं है आताहा कक्ष में कोई भी नहीं होगा जब भीम ने कक्ष में प्रवेश किया तो उन्होंने देखा कि द्रौपती युधिस्टर के साथ बिस्तर पर है द्रौपती युधिस्टर और भीम ने जैसे ही एक दूसरे को देखा तीनों शर्म से लज्जित हो गई और बाहर दर्वाजे पर देखा तो कोई चर्ण पादुका भी नहीं थी फिर दूर जंगल जाकर देखा तो एक कुत्ता उनकी चर्ण पादुका से खेल रहा था इस पर द्रौपती को काफी शर्म और गुस्सा आया इसलिए द्रौपती ने कुत्तो को ये शराप दे दिया कि जिस तरह और किसी ने मेरा सहवास होते देखा उसी तरह पूरी दुनिया तुमारा सहवास होते देखेगी तभी से कुत्ते खुले में ही सहवास करते हैं